दोस्तों स्वर्ग लोग और पृत्वी लोग के बारे में हम सभी जानते हैं, लेकिन अच्छर पातालोग को लेकर हमें भ्रमित किया जाता है। हिंदू शास्त्रों के अनुसार इस ब्रह्मधान में 14 लोग माने गए हैं और पातालोग इनमें सबसे अंतिम लोग है। विश्नु पुरान की कथा के मुताबिक एक दिन देवर्शी नारद के मन में पातालोग देखने की इच्छा हुई। उन्होंने अपनी इच्छा अपने प्रभु भगवान विश्नु के सामने प्रकट किया। भगवान विश्णु भला अपने भक्त की इच्छा को कैसे पूरी नहीं करते, उन्होंने नारद जी को पाता लोग जाने की आग्या दे दी, कुछ समय बाद जब नारद मुनी पाता लोग घूंग कर लोटे, तो सभी देवताओं ने उनसे कहा, मुनीवर हमने सुना है आप जरा हमें भी बताईए कि पाता लोग आखिर कैसा देखता है, तब नारद जी ने देवताओं की जिग्यासा को शान्त करते हुए कहा, पाता लोग स्वर्ग लोग से भी कहीं अधिक सुन्दर है, वहां सूर्य और चंद्रमा को प्रकाश की जरूरत नहीं है, क्योंकि वहां इतने सारे हीरे मुती, स्वर्ण और मणियां है, तो उनकी रोश्णी से ही पाता लोग जगमगा रहा है, पाता लोग में हर तरफ सुन्दर, वन, सरोवर और नदियां है, वहां जाने पर ऐसा रगता है कि मनुस समय ठहर सा गया है, इतना ही नहीं, वहां की स्रिया, लोग की अपसराओं से भी कई अधिक सुन्दर है, दोस्तों वीडियो को लाइक करें और कमेंट में जैश्री हरी लिखना ना भूलें